हेलो my dear students, स्वागत है आप सभी लोगों का Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को याद है, हम अपने लास्ट वीडियो में अध्याय तीन एक चर का द्विघात समीकरण उसको स्टार्ट कर चुके थे। बच्चों, हमने उस वीडियो में ये जाना था कि हमें एक चर के द्विघात समीकरण के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने को मिलने वाले हैं। अब उन्हीं टॉपिक्स को हम एक-एक करके पढ़ते हुए चलेंगे। तो चलिए बच्चों, आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज जो हम पढ़ने वाले हैं बच्चों वो क्या है, एक चर का द्विघात समीकरण, quadratic equation in one variable. देखिए हम बच्चों यहां पर एक चर का द्विघात समीकरण के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आपको एक चर का द्विघात समीकरण को अच्छे से समझना बच्चों, तो सबसे पहले आपको बहुपद को समझना पड़ेगा। जब तक कि आपके बहुपद का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं होगा, आप द्विघात समीकरण को अच्छे से नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि मैं इसको द्विघात समीकरण को बहुपद से कनेक्ट करके पढ़ाने वाला हूं। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहां पर जो लिखा हुआ एक चर का द्विघात समीकरण, इसके बारे में हम जानने वाले हैं। देखिए, एक का मतलब तो सभी लोगों को पता है कि एक का मतलब क्या होता है। अब यहां पर हम समझते हैं चर को। तो चर के बारे में मैंने आपको अध्याय एक में बहुत अच्छे से एग्जाम्पल के जरिए समझाया हुआ है कि किसे हम कहते हैं चर राशि। यहां पर वापस से बच्चों मैं आपको बता दूं कि चर किसे कहते हैं। चर क्या होते हैं, ऐसी राशि जिसका मान परिवर्तित होते रहता है, ऐसी राशि जिसका मान परिवर्तित होते रहता है, स्थिर नहीं रहता, स्टेबल नहीं रहता है, उसे हम कहते हैं गणित की भाषा में चर राशि। क्या कहते हैं बच्चों, चर राशि कहते हैं। इसको हमने अध्याय एक में भी अच्छे से जाना है, अभी भी हमने इसको समझ लिया कि चर किसे कहते हैं, ऐसी राशि जिसका मान परिवर्तित होते रहता है। और जो हम गणित में सबसे ज्यादा उपयोग करते हैं वो है X Y Z, X Y Z. ये जो हम अंग्रेजी के तीन लेटर है, इन तीन लेटर का सबसे ज्यादा हम गणित में उपयोग करते हैं। अंग्रेजी के तो सभी लेटर है वो चर में कहलाते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा हम उपयोग करते हैं एक्स वाई और जेड का। तो ये सभी के सभी हमारे क्या कहलाते हैं, चर राशियां कहलाते हैं। इसका मान स्थिर नहीं रहता, परिवर्तित होते रहता है। अब देखिए यहां पर बात की गई है द्विघात समीकरण की। किसकी बात, द्विघात समीकरण की। अब इस द्विघात समीकरण को बच्चों मैं बहुपद से जोड़ने वाला हूं। देखिए कैसे, जब मैं आपको बहुपद पढ़ा रहा था, बहुपद पढ़ा रहा था तो बहुपद के सामान्य परिचय में बच्चों मैंने एक चीज आपको बताया था बहुपद के प्रकार के बारे में। किसके प्रकार के बारे में, बहुपद के प्रकार के बारे में मैंने आपको बताया हुआ था। तो बहुपद के आपको मैंने दो प्रकार बताए थे, आपको याद होगा। पहला था हमारा, आ, पहला हमारा था पद के आधार पर, पहला था पद के आधार पर बहुपद। हमने पद के आधार पर बहुपद को अच्छे से समझा हुआ था। और सेकंड, दूसरा नंबर में जो हमारा था वो था घात के आधार पर बहुपद। किसके आधार पर? घात के आधार पर बहुपद। तो बहुपद के मैंने आपको दो प्रकार बताए थे, पहला था हमारा पद के आधार पर और दूसरा था हमारा घात के आधार पर। तो याद कीजिए बच्चों, जब मैं आपको घात के आधार पर बहुपद बता रहा था तो यहां पर मैंने आपको यहां पर सबसे पहले बताया था एक घाती बहुपद। क्या बताया था? एक घातीय बहुपद। एक घातीय बहुपद के बारे में हमने बहुपद में अच्छे से चर्चा किए हुए। अब एक घातीय बहुपद किसे कहते हैं? ऐसे व्यंजक जिसमें चर की अधिकतम घात एक हो, ऐसे व्यंजक जिसमें चर की अधिकतम घात एक हो और वो घात कैसा होना चाहिए? धनात्मक पूर्णांक संख्या होनी चाहिए, उससे हम कहते हैं एक घातीय बहुपद। क्या कहते हैं बच्चों? एक घातीय बहुपद कहते हैं। और इस एक घातीय बहुपद को हम जब जब बराबर के बाद जीरो लिख देते हैं, जब एक घाती बहुपद को हम बराबर के बाद जीरो लिख देते हैं, यानी कि इसमें अब दो पक्ष बना लेते हैं और दोनों पक्ष बराबर होते हैं, उससे हम एक नया नाम देते हैं जिसे कहते हैं एक चर का रैखिक समीकरण। क्या कहते हैं बच्चों? रैखिक समीकरण, जो कि हमारा अध्याय दो था, एक चर का रैखिक समीकरण। तो हमारा जो पहला प्रकार था एक घाती बहुपद, उसको हमने जीरो के इक्वल लिया तो हमें एक समीकरण मिलता है और उस समीकरण को हमने नाम दिया था एक चर का रैखिक समीकरण। अब देखिए यहां पर एक और इंटरेस्टिंग बात आप सुनिए। देखिए जो दूसरा मैंने आपको प्रकार पढ़ाया था वो क्या था? द्विघाती बहुपद। अब मैं बात कर रहा हूं द्विघाती बहुपद की। देखिए बच्चों, द्विघाती बहुपद के बारे में जब हमने पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि ऐसे व्यंजक जिसमें चर की घात है, जिसमें चर की अधिकतम घात दो होनी चाहिए, धनात्मक दो होनी चाहिए, उसे हम कहते हैं द्विघाती बहुपद। अब क्या होगा, उसी द्विघाती बहुपद को मैं इक्वल टू जीरो लगा दूं, उस द्विघाती बहुपद में अगर मैं बराबर के बाद जीरो लिख दूं तो हमें एक समीकरण मिलेगा और उस समीकरण को कहते हैं हम एक चर का द्विघात समीकरण, क्योंकि क्योंकि इसमें केवल एक चर का ही प्रयोग किया गया है और अधिकतम घात, चर की अधिकतम घात कितनी है? दो है। अगर उसको मैं जीरो के बराबर ले लेता हूं, उस बहुपद को, द्विघाती बहुपद को अगर मैं जीरो के बराबर ले लूंगा बच्चों, तो ये बदल जाएगा हमारा किसमें? एक चर का द्विघाती समीकरण। इसमें चर की अधिकतम घात कितनी होगी? केवल दो होगी। यहां पर चर की अधिकतम घात दो ही होगी। अगर घात तीन वाला दे दिया जाए तो वो हमारा द्विघात समीकरण नहीं होगा, क्योंकि यहां पर जो लिखा है ना शब्द द्वि, द्वि का मतलब होता है दो, जो संस्कृत के शब्द होते हैं द्वि, उसका हिंदी में मतलब होता है दो। तो यहां पर जो हमें समीकरण दिया जाएगा उसमें चर की अधिकतम घात दो ही होनी चाहिए और यहां पर केवल एक चर ही दिया जाएगा। अगर दो चर दे दिए जाएंगे तो वो हमारे द्विघाती, एक चर का द्विघात समीकरण नहीं होगा, क्योंकि उसमें दो चर दे दिए जाएंगे। तो एक चर के द्विघाती समीकरण में एक चर की बात होगी, केवल एक चर की बात होगी, एक से दिया जाएगा तो केवल एक की बात। अगर अगर y दिया जाए तो केवल y ही दिया जाएगा, x और y दोनों एक साथ नहीं दिए जाएंगे। अगर x और y एक साथ दे दिए जाएंगे तो वो हमारा एक चर का द्विघात समीकरण नहीं होगा। तो बच्चों I hope आपको ये समझ में आया होगा कि एक चर का द्विघात समीकरण किसे कहते हैं, और एक चर के द्विघात समीकरण को मैंने अपने बहुपद से जोड़ा है। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि जब तक कि आपके बहुपद का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा आपको द्विघात समीकरण समझ में नहीं आने वाले हैं। तो हमने दो प्रकार पढ़े थे, एक घाती बहुपद, इसको हमने कहा था एक चर का रैखिक समीकरण, और दो दूसरा हमने प्रकार पढ़ा था द्विघाती बहुपद। अगर इसको मैंने जीरो ले लिया, बराबर के बाद अगर मैं जीरो ले लूं तो ये हमारा बदल जाता है एक चर का एक चर का द्विघात समीकरण। इसको हमने समझ लिया। अब देखिए बच्चों, अब यहां पर हम ये समझने वाले हैं कि एक चर का जो द्विघात समीकरण है उसका हमारे डे टू डे लाइफ में, दैनिक जीवन में क्या उपयोग होने वाला है, किसका क्या उपयोग होने वाला है, इसके बारे में हम समझने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, अब इसको हम कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे यहां पर एक उदाहरण दिया गया है, एक व्यक्ति अपने जमीन के किसी भाग में 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल का एक ऐसा आयताकार बगीचा बनाना चाहता है जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से दो गुनी हो। व्यक्ति को बगीचे की लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी चाहिए? यहां पर हमें लंबाई और चौड़ाई को ज्ञात करना है। आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं प्रश्न को पढ़कर कि व्यक्ति को बगीचे की लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी चाहिए, मतलब कि हमें लंबाई और चौड़ाई को ज्ञात करना है। और यहां पर कहा गया है कि एक व्यक्ति था, एक व्यक्ति था जिसके जमीन पर, अपने जमीन पर किसी भाग पर, जमीन के किसी भाग पर 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल का, यहां पर एक चीज ध्यान रखना है, 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल का एक ऐसा आयताकार बगीचा बनाना चाहता है जिसकी लंबाई, जो लंबाई है उसकी चौड़ाई से दो गुनी है। लंबाई जो है वो चौड़ाई से दो गुनी है। तो बच्चों आपको पहले आयताकार एक बगीचा बना लेना है। देखिए ये हमारा एक आयताकार बगीचा है। आयताकार बगीचा में क्या होता है, आयत में क्या होता है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है। अगर ये तीन सेंटीमीटर होगा तो ये भी तीन सेंटीमीटर ही होगा, आमने सामने की भुजा बराबर होती है। ये दोनों बराबर है और ये दोनों बराबर है, ठीक है। तो ये हमारा आयताकार बगीचा हो जाएगा। और इस आयताकार बगीचे का क्षेत्रफल कितना है भाई, ये दिया गया है 800 वर्ग मीटर। 800 वर्ग मीटर इस आयताकार बगीचे का क्षेत्रफल है। अब देखिए यहां पर कहा गया है जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से दो गुनी है। लंबाई जो है चौड़ाई से दो गुनी है। अगर चौड़ाई पांच सेंटीमीटर आएगा, अगर चौड़ाई पांच सेंटीमीटर या फिर पांच मीटर आएगा तो चौड़ाई के बाद लंबाई इसका दो गुना है, तो यहां पर दो का गुणा कर देंगे, ये हो जाएगा दस, ये हमारा चौड़ाई हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा लंबाई। क्यों बच्चों? क्योंकि जो लंबाई है वो चौड़ाई से दो गुनी है, ठीक है बच्चों।
अब देखिए यहां पर हमें क्या ज्ञात करना है कि उस व्यक्ति को बगीचे की लंबाई और चौड़ाई कितनी रखनी चाहिए। तो सबसे पहले हम ये मान लेते हैं कि चौड़ाई, उसके लिए चौड़ाई को हम मान लेते हैं, माना बगीचे की चौड़ाई एक है। यहां पर बच्चों मैंने लिख दिया माना बगीचे की, माना बगीचे की चौड़ाई, चौड़ाई ये कितना है बच्चों, ये है, चलो मान लेते हैं एक्स है। मैंने यहां पर मान लिया कि बगीचे की चौड़ाई एक्स है। अब ये हमारा हो जाएगा चौड़ाई, मैंने इसको मान लिया है बच्चों, क्या मान लिया है, चौड़ाई मान लिया है। जब ये एक्स है तो इसके सामने वाले भुजा भी बराबर है, ये एक्स है तो ये भी एक्स है, क्यों, क्योंकि दोनों भुजा बराबर होते हैं। तो हमने बगीचे की चौड़ाई को मान लिया है एक्स। जब बगीचे की चौड़ाई एक्स है तो इसकी लंबाई क्या हो जाएगी, इसके दो गुना, मतलब कि चौड़ाई में हम दो का कर देंगे गुणा, तो यहां पर हो जाएगा तथा, तथा बगीचे की लंबाई, तथा बगीचे की लंबाई। अब देखिए लंबाई क्या हो जाएगा, तो लंबाई जो है वो चौड़ाई से दो गुनी है, हमें प्रश्न में स्पष्ट रूप से कहा गया है। तो चौड़ाई है एक्स है, तो लंबाई इसके दो गुना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो एक्स है। क्या है बच्चों, दो एक्स है। अब यहां पर देखिए, यहां पर कहा गया था कि जमीन के किसी भाग पर 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल, किसके बारे में, 800 मीटर, 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल और आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल हम कैसे निकालते हैं ये आपको अच्छे से पता है। आयत का क्षेत्रफल हम बच्चों कैसे निकालते हैं, आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई, लंबाई गुणित होता है चौड़ाई, लंबाई गुणित होता है चौड़ाई, ठीक है। तो आयत का क्षेत्रफल यानी कि वो आयताकार बगीचे का क्षेत्रफल हमें कितना दिया गया है, 800 वर्ग मीटर दिया गया है, तो यहां पर हो जाएगा 800। अब यहां पर देखिए लंबाई, लंबाई को हमने लिया बच्चों यहां पर दो एक्स, तो यहां पर लिखा जाएगा दो एक्स, ठीक है। अब यहां पर गुणा है तो मैंने गुणा का चिन्ह लगाया। अब यहां पर चौड़ाई है और चौड़ाई क्या है हमारा एक्स है, मैंने बच्चों यहां पर लिख लिया एक्स। अब देखिए इसको हम क्या हल कर सकते हैं, देखिए यहां पर बच्चों, यहां पर देखिए दो को मैंने एज इट इज लिखा। अब यहां पर घातांक का एक छोटा सा नियम लगेगा जो आप कक्षा नौवीं से पढ़ते आ रहे हैं। यहां पर दोनों आधार जो है बराबर है, आधार बराबर है और गुणा में होते हैं तो घातें आपस में जुड़ जाती है। एक्स की घात एक है, यहां पर भी एक्स की घात एक है, हमने यहां पर आधार को एक बार लिख, लिखा, अब घात को हम जोड़कर लिख देंगे एक और एक, ये हो जाएगा दो। अब इधर क्या है बच्चों, इधर है हमारा 800। अब इसको हम एक लाइन जमा कर लिख लेते हैं, इसको हम इस साइड, इस साइड लिख सकते हैं दो एक्स की घात दो बराबर हो गया 800।
अब देखिए ये हमारा ये हमारा बन गया एक चर का द्विघात समीकरण। कैसे देखिए, क्योंकि समीकरण में क्या होते हैं, दो पक्ष होते हैं। पहली बात इसमें दो पक्ष आपको दिया गया है, ठीक है। अब यहां पर जो चर है एक्स, केवल एक चर दिया गया है एक्स, केवल एक चर है एक्स और उसकी घात है, अधिकतम घात कितनी है, दो है। तो ये बन गया एक चर का, एक चर का द्विघात समीकरण, ठीक है बच्चों, ये आपको समझ में आ गया। तो देखिए हम कैसे एक चर का द्विघात समीकरण को अपने daily to day to day life में उपयोग कर पा रहे हैं, इसके बारे में हम जानने वाले हैं। अब देखिए इसको हम हल करके इसके लंबाई और चौड़ाई को पता कर लेंगे। देखिए यहां से हम इन दोनों को काट सकते हैं दो की पहाड़ा से, ये 400 बार में कटेगा। देखिए अब यहां पर बच्चों हो गया एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा 400, ठीक है। अब इसको हम आगे सॉल्व करते हैं, क्या हो जाएगा। देखिए एक्स का मान हम ज्ञात करने वाले हैं। अब यहां पर क्या हो जाएगा, मैंने यहां पर लिखा x square equal to 400। अब देखिए मैंने एक्स स्क्वायर को एज इट इज लिखा, 400 को हम लिख सकते हैं 20 की घात दो, 20 की घात दो का मतलब होता है कि 20 का 20 से ही होगा दो बार गुणा, तो 20 गुना 20 बराबर हो जाएगा 400। अब देखिए यहां का दो और यहां का दो, दोनों से हम वर्ग को हटा सकते हैं, तो एक से बराबर आ गया 20, एक से बराबर क्या आ गया बच्चों, 20 आ गया। और एक को हमने क्या माना था, अपने पिछले वाले स्लाइड में चलते हैं और चल देखते हैं कि बगीचे की जो चौड़ाई है एक है, बगीचे की जो चौड़ाई क्या है, एक है, मतलब कि एक सौ मीटर है। यहां पर बगीचे की चौड़ाई क्या आ जाएगा, हमने एक्स का मान निकाल लिया 20, तो ये हो जाएगा 20 मीटर। बगीचे की चौड़ाई क्या है, 20 मीटर है। अब चौड़ाई को हमने ज्ञात कर लिया है तो उस बगीचे की लंबाई को भी हम ज्ञात कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर लंबाई जो है वो चौड़ाई से दो गुनी है। अब चौड़ाई जबकि 20 मीटर है तो चौड़ाई इसके, लंबाई इसके दो गुनी हो जाएगी, तो 20 का दो गुना ये कितना हो जाएगा, 40 मीटर हो जाएगा। कितना हो गया बच्चों, 40 मीटर हो गया। लंबाई जो है वो चौड़ाई से दो गुनी है। हमने यहां देखिए एक चर के द्विघात समीकरण से उस बगीचे की लंबाई और चौड़ाई को ज्ञात कर लिया। यही काम अपने दैनिक जीवन में करना है, हम गणित का उपयोग अपने दैनिक जीवन में करना है, तभी हमारा गणित पढ़ना सक्सेस होगा। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से हमने, इस प्रकार से हमने उस आयताकार बगीचे की लंबाई और चौड़ाई को ज्ञात कर लिया। किसकी सहायता से, एक चर के द्विघात समीकरण की सहायता से। ठीक है बच्चों, अब चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। देखिए बच्चों अगला हमें उदाहरण दिया गया, उदाहरण नंबर दो। ये क्या कहता है, दो क्रमागत संख्याओं का गुणनफल शून्य है। दो क्रमागत संख्याओं का गुणनफल गुणनफल शून्य है। यदि पहली संख्या x हो तब दूसरी संख्या x प्लस वन होगी। हमें यहाँ पर दो क्रमागत संख्याएँ दे दी गई है। पहले हमें संख्या दिया गया यहाँ पर एक्स, क्या दिया गया? एक्स दिया है, और दूसरी संख्या, दूसरी संख्या हमें दिया गया एक्स प्लस वन। अब देखिए पहले लाइन को अब देखिए, दो क्रमागत संख्याओं का गुणनफल, गुणनफल तो पहली संख्या ये है और दूसरी संख्या ये है, दोनों क्रमागत संख्या है। अब इन दोनों का गुणनफल मतलब कि मैंने दोनों को गुणा करा दिया, दोनों का गुणनफल कितना है भाई? ये है जीरो, कितना है? जीरो है। अब देखिए बच्चों, x का गुणा होगा इन दोनों पदों के साथ, तो x का गुणा होगा x से, तो ये लिखा जाएगा एक्स स्क्वायर। अब यहां पर धन है और यहां पर x के सामने भी धन का चिन्ह है, धन और धन का गुणा धन हो गया। अब x का गुणा होगा x से, तो ये हो जाएगा वन एक्स, वन एक्स को हम x बस भी लिख सकते हैं, बराबर हो गया ये जीरो। क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। देखिए बच्चों, अब ये हमारा हो जाएगा एक चर का द्विघात समीकरण। क्यों? क्योंकि यहां पर देखिए दो पक्ष है, दो पक्ष है, तो ये हमारा पहली बात तो समीकरण है, और यहां पर केवल एक चर की बात की गई है। कौन से चर? चर एक्स। क्या है? चर एक्स है। चर एक्स के अलावा कोई भी दूसरा पद नहीं दिया गया है। इसको हम कहते हैं बच्चों क्या? एक चर का द्विघात समीकरण। क्यों? क्योंकि यहां पर जो चर है, चर की अधिकतम घात है दो, चर की अधिकतम घात कितनी है? दो है। इससे हम कहते हैं क्या कहेंगे बच्चों? ये हमारा हो जाएगा एक चर का द्विघात समीकरण, ये हो जाएगा हमारा एक चर का द्विघात समीकरण। तो बच्चों हमने ये समझ लिया कि कैसे हम अपने जो हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होते हैं उसका उपयोग हम अपने गणित के साथ कर सकते हैं। यहां पर हमने इसको समझ लिया। अब देखिए बच्चों, यहां पर एक चर के द्विघात समीकरण को और कुछ अच्छे से समझते हैं। देखिए यहां पर एक चीज आपको ध्यान रखना है, यहां पर मैं कुछ समीकरण लिखने वाला हूं। A x square plus B x plus C equal to zero. इस समीकरण का सबसे ज्यादा उपयोग करने वाले हैं हम इस अध्याय में। देखिए यहां पर हमने एक समीकरण लिखा है, एक समीकरण लिखा है, वो एक, एक चर का द्विघात समीकरण होगा। क्यों, कैसे? देखिए यहां पर सबसे पहले आपको ध्यान रखना है ए बी और जो सी है ना, वो सभी के सभी एक अचर है। अचर का मतलब आपको पता है कि अचर मतलब कि ऐसी राशि जिसका मान स्थिर रहता है, बदलता नहीं है। गिनने के हम जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं एक दो तीन चार पांच छह, ये सभी के सभी क्या कहलाते हैं बच्चों? एक अचर कहलाते हैं। तो सबसे ज्यादा उपयोग में होने वाला है वो इसी, इसी समीकरण का, इस समीकरण को हम एक नाम देते हैं मानक समीकरण। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? मानक समीकरण। और ये मानक समीकरण आपको अच्छे से याद होना चाहिए। इसी मानक समीकरण को हम कहते हैं एक चर का द्विघात समीकरण, क्योंकि यहां पर केवल एक चर की बात की गई है, एक्स। अब कई बच्चे प्रश्न करेंगे कि सर ए बी और सी भी तो चर है, तो यहाँ पर बच्चों मैंने आपको दिखा दिया है कि ए बी सी को हमने क्या लिया है, एक अचर लिया है। इसके अलावा इसके जगह यहाँ पर क्या आएगा, गिनती के कोई भी संख्याएं आएंगी, एक दो चार पांच छह, इस प्रकार से कुछ भी संख्याएं आएंगी। यहां पर केवल एक चर है, केवल एक्स, और उस चर की अधिकतम घात कितनी है बच्चों, अधिकतम घात है दो। तो ये हमारा कहलाता है एक चर का द्विघात समीकरण, और इसी एक चर के द्विघात समीकरण को हम कहते हैं मानक समीकरण। इसका भरपूर उपयोग करने वाले हैं हम अपने पूरे अध्याय में। अब देखिए बच्चों, यहां पर आप ऐसा कर सकते हैं कि x स्क्वायर का गुणांक क्या है, a है, x स्क्वायर का गुणांक a है, और a का मान कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, a का मान कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। क्यों जीरो नहीं होना चाहिए उसको अब हम समझते हैं। देखिए अगर a का मान अगर जीरो हो गया तो देखिए एक्स स्क्वायर जो है वो जीरो के साथ गुणा होकर जीरो में बदल जाएगा, तो हमें जो समीकरण मिलेगा उसमें कहीं पर भी x की घात दो वाला पद नहीं मिलेगा, x की घात दो वाला पद नहीं मिलेगा, और हमें x की घात दो वाला पद नहीं मिलेगा तो हम कैसे कहेंगे कि एक चर का द्विघाती समीकरण होगा, इसमें घात दो वाला पद तो है ही नहीं, तो हमें कैसे कह सकते हैं, कैसे कहेंगे कि एक चर का द्विघात समीकरण है कि नहीं। तो बच्चों यहां पर आपको एक चीज ध्यान रखना है कि a का मान कभी भी जीरो नहीं होगा। अगर आप जीरो रख दिए तो एक से स्क्वायर वाला पद हो जाएगा गायब, तो ये द्विघात समीकरण नहीं रह जाएगा, द्विघात समीकरण नहीं रह जाएगा। यहां पर जो ए एक्स स्क्वायर लिखा है ना, वो एक द्विघाती बहुपद है। क्या बच्चों, द्विघाती बहुपद है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। या आप इसको लिख सकते हैं द्विघाती पद भी लिख सकते हैं। द्विघाती पद क्यों? क्योंकि जो चर है, चर की अधिकतम घात कितनी है, दो है, इसलिए इसको हम कहते हैं द्विघाती पद। अब यहां पर जो b है वो c है, वो क्या है भाई, एक अचर राशि है। अब यहां पर आप बताइए बी एक्स को हम क्या कहेंगे। यहां पर बच्चों देखिए x की घात एक है, x की घात एक है, और मैंने आपको बहुपद के प्रकार में बताया हुआ है, जहां पर ऐसे ऐसे बहुपद जिस पर जो चर है उसकी घात अधिकतम घात एक है, उसे हम रैखिक बहुपद कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, रैखिक बहुपद कहते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा रैखिक बहुपद, इसी को हम कहेंगे रैखिक पद। ये हमारा कहलाता है बच्चों रैखिक पद। क्यों? क्योंकि जो चर है एक्स है, इसकी घात है अधिकतम एक, ये हमारा हो जाएगा रैखिक पद। इसी रैखिक पद को मैं इक्वल टू जीरो कर दूंगा तो ये मैं बदल जाएगा रैखिक समीकरण में, ठीक है। अब यहां पर सी, सी को हमने बताया हुआ बच्चों एक अचर राशि है, एक अचर राशि है, ये चीजें हमने समझ लिया। तो बच्चों आज की इस क्लास में हमने क्या जाना है, तो आज की इस क्लास में हमने जो एक चर का द्विघात समीकरण है, किसे कहते हैं एक चर का द्विघात समीकरण, इसके बारे में हमने अच्छे से समझा है। अब बच्चों हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।